Good morning to all, welcome to my channel A T S institute. I hope all you are fine. आज हमारी retirement of a partner की क्लास है, उसमें हम रेशो निकालना, उसकी जो बेसिक जनरल एंट्रीज है वो देख चुके हैं। आज हम उसमें revaluation account, capital account, cash account और balance sheet जो एक कंप्लीट क्वेश्चन होता है उसको ट्राई करेंगे। क्लास स्टार्ट करने से पहले मेरे न्यू यूज़र से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी आप सबको अगर video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, ताकि मेरे को पता लगे कि क्या चेंजेस करना चाहिए, क्या कमी है, किस तरह के आप video और देखना चाहते हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। हमने एडमिशन ऑफ ए पार्टनर में भी रिवॉल्यूशन अकाउंट क्रिएट किया था, तो retirement of a partner और एडमिशन ऑफ ए पार्टनर दोनों में रिवॉल्यूशन सेम बनता है। कोई पार्टनर एडमिट होता है या कोई रिटायर होता है, रिवॉल्व कंपनी के एसेट और लाइबिलिटी को हम रीअसेस करते हैं, रीवैल्यूट करते हैं, तो उनमें कोई डिफरेंस नहीं है। जो हमने revaluation account admission of partner में ट्राई किया था, वही सेम हमने क्या करना है, retirement of a partner में बनाना है। जिन लोगों को अभी भी प्रॉपर समझ नहीं आया, एक बार मैं रिवॉल्यूशन अकाउंट दोबारा बता देता हूँ, उसको एक बार समझ लेते हैं। रिवॉल्यूशन अकाउंट में जो हमारा है, अगर कोई एसेट रिवैल्यूट करते हैं, हम रीअसेस करते हैं, अगर उसकी एसेट की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, जब कोई पार्टनर आ रहा है, हमने अपनी एसेट और लाइबिलिटीज़ को दोबारा मापा, मेज़र किया, तो हमारी अगर कोई एसेट इंक्रीज हो रही है तो उसको हम किधर लेंगे, credit side, by increase in assets. अगर एसेट इंक्रीज हो रही है तो बाय इंक्रीज इन एसेट्स करके हम किधर ले लेंगे, क्रेडिट में। ठीक। उसके बाद अगर लाइबिलिटी है तो टू इंक्रीज इन लाइबिलिटी, अगर लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो हम किधर लेंगे, डेबिट में। और अगर लाइबिलिटी डिक्रीज हो रही है तो credit, by decrease in liability, ये जो है। और एसेट डिक्रीज हो रही है तो डेबिट में, टू डिक्रीज इन एसेट्स। अगर कोई प्रोविजन है और वो प्रोविजन हम इंक्रीज कर रहे हैं, चाहे वो डाउटफुल डेप्ट है या कोई अनसीन लाइबिलिटी है, उसके लिए हम प्रोविजन को बढ़ा रहे हैं, तो हमारी एक लाइबिलिटी क्रिएट होगी, इसलिए वो डेबिट में शो करेंगे हम। और अगर कोई हमारी प्रीपेड एक्सपेंस है तो हमारी एक एसेट आ जाएगी इधर क्रेडिट, और अगर कोई आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी है तो उसको हम किधर शो करेंगे, डेबिट में। ठीक। उसके अलावा कोई अगर अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी की बनो हमें, जो पहले balance sheet में थी नहीं मगर एक अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है, तो हमारी लाइबिलिटी क्रिएट होगी तो डेबिट में, और अनरिकॉर्डेड एसेट हो तो क्रेडिट। कभी कभार क्वेश्चन में दिया होता है कि प्रोविजन रिड्यूस हो रहा है, provision for doubtful debt ten thousand से अगर डिक्रीज हो गए एट थाउजेंड हो रहा है, तो अगर प्रोविजन कोई डिक्रीज होता है तो उसको हम क्रेडिट में शो करेंगे। तो इससे जो है हमारा अकाउंट से जो है हमारा रिवॉल्यूशन प्रॉफिट या लॉस निकलेगा। अगर मान लीजिए रिवॉल्यूशन प्रॉफिट है तो revaluation profit transfer to old partners capital account in old ratio.
रिटायरमेंट एडमिशन में क्या होता था, दो या तीन पार्टनर आते थे और एक नया पार्टनर आता है। रिटायरमेंट में क्या है, पहले से ही तीन या चार पार्टनर है और एक पार्टनर रिटायर हो रहा है, तो ओल्ड तो सारे, तो इसका मतलब है कि अगर रिवॉल्यूशन में प्रॉफिट होगा और मान लीजिए पार्टनर तीन है तो तीनों में डिवाइड होगा रिवॉल्यूशन का प्रॉफिट, और अगर लॉस भी होगा तो लॉस भी क्या होगा, तीनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। ठीक, तो अगर प्रॉफिट हो रहा है तो तीनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा, लॉस हो रहा है तो वो भी तीनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। बाकी capital account में आप जानते हो कि कैंची चलती है, क्रॉस होता है और ये ट्रांसफर हो जाता है। ठीक, तो रिवॉल्यूशन अकाउंट सेम है, बाकी हम क्वेश्चन के हिसाब से समझेंगे। अब मेन हमारा है capital account. Balance sheet भी ऑलमोस्ट सेम है, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है। कैश अकाउंट भी लगभग सेम ही है, बस मेन चीज़ है हमारा capital account जिस पर हमने ध्यान देना है। ठीक, तो capital account को ध्यान से समझना। capital account में सबसे पहले आता है हमारा balance B D. Balance B D का मतलब पार्टनरों की ओपनिंग कैपिटल। तो ओपनिंग कैपिटल तीनों पार्टनरों की आएगी, एक्स, वाई और जेड। balance sheet जो हमारी ओल्ड है उसमें तीनों की कैपिटल गिवन होगी, तीनों की कैपिटल हम इधर ले लेंगे। ठीक, उसके बाद जो है हमारा जो पार्टनर जाता है, तो हमने जनरल एंट्रीज में जा देखा था कि जो पार्टनर रिटायर हो रहा है उसको बचे हुए पार्टनर उसकी गुडविल का शेयर देते हैं। अब वो किस रेशो में देते हैं, गेनिंग रेशो में। तो एंट्री क्या की थी हमने, मान लीजिए जेड रिटायर हो रहा है, X debit Y debit to Z's capital, तो इसका मतलब यहाँ पे एक्स कैपिटल वाई कैपिटल दोनों को जितना दे रहे दोनों को दोनों वो यहाँ शो करेंगे हम क्रेडिट में। किसके अकाउंट में ट्रांसफर होगा, जेड के। अगर मान लीजिए जेड जो जेड के जो गुडविल आ रही है वो टेन थाउजेंड आ रही है, टेन थाउजेंड को एक्स और वाई दोनों गेनिंग रेशो में देंगे, और वो गेनिंग रेशो इक्वली है तो फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड दोनों देंगे, मगर किस रेशो में देंगे, गेनिंग रेशो में। इसका ध्यान रखना है क्योंकि गेनिंग रेशो का रेट बस यहीं पे हो रहा है। उसके बाद अगर रिवॉल्यूशन का प्रॉफिट हो, हमारा रिवॉल्यूशन अकाउंट का प्रॉफिट, तो वो भी तीनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा old ratio. General reserve given हो या रिजर्व फंड गिवन हो हमारी एसेट साइड में, वो सॉरी लाइबिलिटी में, तो वो भी तीनों में गिवन होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा। प्रॉफिट एंड लॉस दिया हो, प्रॉफिट एंड लॉस कौन सा, लाइबिलिटी में, और जो लाइबिलिटी में प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो हमारा क्या होता है, प्रॉफिट। तो प्रॉफिट जो होगा हमारा उसको भी हम क्या करेंगे, तीनों पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, और वो भी किस में, ओल्ड रेशो। हर चीज़ ओल्ड रेशो में हो रही है, केवल गुडविल को छोड़ के। डेबिट साइड में चेक करते हैं, रिवॉल्यूशन का लॉस होगा तो वो भी तीनों पार्टनरों में डिस्ट्रीब्यूट होगा ओल्ड रेशो में। ओल्ड गुडविल दी हो, आपने देखा है कि ओल्ड गुडविल किधर दी होती है, एसेट साइड में दी होती है हमें। ओल्ड गुडविल जो है उसको हम राइट ऑफ कर देते हैं, तो old goodwill old partner old ratio में क्या हो जाएगी, राइट ऑफ, तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया हमें, लॉस दिया हुआ है किधर, एसेट साइड में होता है हमारा लॉस, अब पी एंड एल करके शो किया होगा तो उसको भी हम तीनों पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इसके बाद जो है, जो दोनों पार्टनरों ने उसको गुडविल दी थी वो उनके अकाउंट से भी कम होगा, बट वो किसके नाम से कम होगा, to Z's capital. To Z's capital जो है उससे क्या करेंगे, जितनी जितनी गुडविल जिन्होंने दी थी एक्स और वाई ने फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड मान ले, तो दोनों के अकाउंट से क्या कर देंगे हम, डेबिट में शो कर देंगे। उनके नाम किसका आएगा, जेड का। अब है एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस। एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस हमें किधर दिया होता है, एसेट्स में, या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कोई गिवन हो तो उसको भी हम तीनों पार्टनरों में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। हर चीज जो है ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशियो में जा रही है, केवल किसको छोड़ के, गुडविल। अगर मान लीजिए हमें वर्कमैन कंपनसेशन फंड भी दिया हुआ है तो उसको भी हम क्रेडिट में शो कर देंगे। जितना डिस्ट्रीब्यूट करने को बोलेगा वो सिचुएशन के ऊपर होता है। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड है तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड भी जो है, अगर इन्वेस्टमेंट रिड्यूस नहीं हो रही तो हम क्या करेंगे, तीनों में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। वो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड होता है, अलग अलग सिचुएशन होती है। तो अब समझ गया आपके हर चीज़ किस रेशो में बढ़ रही है, ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशो में, गुडविल गेनिंग रेशो में दोनों मिलके किसको दे रहे, जेड को, और जेड के नाम से दोनों के अकाउंट के डेबिट में क्या हो जा रहा है, कम। अब एक दो चीज़ें और है कि अगर मान लो रिटायर हो रहा है कोई पार्टनर, उसके पैसे बन रहे हैं टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, दो लाख बीस हजार रुपये उसको देने कंपनी ने, क्योंकि वो रिटायर हो गया। मगर कंपनी ने कहा कि चलो हम बीस हजार रुपये तुम्हें अभी कैश पकड़ा रहे हैं, तो अगर उसको इमीडिएटली कुछ कैश दे रहे इमीडिएटली उसी टाइम, तो कैश करके टू कैश करके हम किसके अकाउंट में शो कर देंगे, जेड के अकाउंट में, ठीक। और बाकी जो बच गया टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड में से ट्वेंटी थाउजेंड तो दे दिया, अब बच गया हमारा टू लाख, दो लाख रुपए जो बच गया उसको टू जेड्स लोन अकाउंट करके हम उसके अकाउंट में शो कर देंगे क्रेडिट में उस। और बाकी जो एक्स और वाई का टोटल करेंगे क्रेडिट, उसमें से लेस करेंगे डेबिट का, तो हमारा क्या आता है, बैलेंस सीडी। तो एक्स और वाई उनका जो बैलेंस आएगा उसको हम balance C D carry down के नाम से शो करेंगे, टू बैलेंस सीडी। बट जो जेड का बैलेंस आएगा उसको हम जेड्स लोन अकाउंट करके ट्रांसफर करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि अब वो पार्टनर नहीं रहा, अब वो रिटायर हो चुका है और कंपनी के ऊपर एक लोन चढ़ गया है कि उसको क्या करना है, पे करना है, ठीक। तो इसलिए किस नाम से आएगा, जेड्स लोन के नाम से आएगा। आएगा ये भी लाइबिलिटी साइड में ही, मगर किस नाम से आएगा, ये जेड्स लोन के नाम से, ठीक। तो समझ आ गया अकाउंट। इसके अलावा जो हमारा अकाउंट बनता है कैश अकाउंट। कैश अकाउंट में कुछ नहीं है आपके, कैश अकाउंट में हमारा बैलेंस बीडी आएगा जो कैश का है। अगर इमीडिएटली कुछ दे रहे हम जेड को तो बाय जेड कैपिटल करके, जैसे हमने ट्वेंटी थाउजेंड दे दिए, जो बच गया हमारा क्या आ गया, बैलेंस सीडी।
तो कैश अकाउंट में कुछ भी नहीं है। तो balance sheet भी हमारी सेम जैसे हमने एडमिशन में की थी लगभग वही है, बस थोड़ा सा चेंज है। चेंज क्या है, एक्स और वाई की जो ओल्ड पार्टनर की कैपिटल है वो यहाँ आएगी, उनका सम करके हम अंदर शो करेंगे, और जेड का लोन अलग से शो किया जाएगा। जो पार्टनर है जो रिटायर हो गया उसका लोन अलग से दिखाएंगे। बाकी जैसे हम एसेट्स या लाइबिलिटी शो करते थे पुरानी balance sheet में, जो लाइबिलिटी हो अगर उनमें कुछ चेंज हो रहा है, इंक्रीज हो रही है तो ऐड करके, डिक्रीज हो रही है तो लेस करके यहाँ शो कर देंगे। एसेट्स में भी सेम होगा, अगर इंक्रीज हो रही है डिक्रीज हो रही है तो ऐड लेस करके शो कर देंगे। कैश जो हमारे पास बैलेंस है वो एसेट्स में आ जाएगा, और जो चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हमने यहाँ वो balance sheet में अब नहीं आएगी। जो हमारी न्यू balance sheet है, जैसे मान लीजिए हमने जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, profit and loss, old goodwill, तो अब इससे हम लाइबिलिटी और एसेट से क्या कर देंगे, हटा देंगे। और जब हमारी balance sheet टैली हो जाएगी तो मतलब हमारा क्वेश्चन क्या है, कंप्लीट हो गया। तो सब कुछ सेम है जो किस में हो रहा था, एडमिशन ऑफ पार्टनर में। मेन ध्यान देना हमने किस पे, capital account पे। तो चलिए एक illustration के थ्रू हम इसे प्रॉपर समझते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। इस क्वेश्चन की पिक मैं आपको साथ में अटैच करके दे दूंगा, आप पहले क्वेश्चन को पढ़ना तब इसको समझना। इसमें क्या है, पी क्यू आर तीन पार्टनर है, तीनों का रेशियो टू टू वन का है और आर रिटायर हो रहा है, तो बच गए कौन, पी और क्यू। कोई इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है एडिशनल, तो न्यू रेशियो क्या हो गया हमारा टू टू, उसको हटा देंगे, जो बच गया हमारा न्यू रेशियो। गेनिंग रेशियो क्या है हमारा, new ratio minus old ratio. जिसको अगर रेशियो में डाउट है तो पहले वो रिटायरमेंट के जो पिछले वीडियोस है बनाए उनको देख लेना ताकि रेशियो समझ आ जाए, क्योंकि जब तक गेनिंग रेशियो नहीं निकलेगा हम गुडविल का ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। अब जो है हमें क्या गिवन है कि जो गेनिंग रेशियो हमने कैलकुलेट किया तो वो आया वन वन, मतलब इक्वली दोनों पार्टनर क्या कर रहे हैं, इक्वली गेन कर रहे हैं। तो अब सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन है रिवॉल्यूशन अकाउंट से पहले हमने रेशियो क्रिएट करना है। जब रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे तब हम रिवॉल्यूशन अकाउंट क्या करेंगे, मेंटेन करेंगे। तो रिवॉल्यूशन अकाउंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ये है कि value of patent reduce by twenty percent. Question में पेटेंट गिवन है सेवन थाउजेंड का, रिड्यूस बाय ट्वेंटी परसेंट मतलब बीस परसेंट से कम हो गया, तो इसका मतलब पेटेंट एसेट है, तो पेटेंट क्या है बीस परसेंट कम हो गया, तो सेवन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है फोर्टीन हंड्रेड, ये हमारा पेटेंट आ गया। उसके बाद जो है plant and machinery by ten percent, plant and machinery seventy thousand है और वो टेन परसेंट रिड्यूस हो रही है, तो टू प्लांट एंड मशीनरी जो है हम सेवेंटी थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होता है, सेवन थाउजेंड। ये हमारा क्या आ गया, प्लांट एंड मशीनरी आ गया सेवन थाउजेंड। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट दिया है, provision for doubtful raise to six percent. जो डेटर के लिए जो प्रोविजन बन रहा है वो सिक्स परसेंट तक, टू सिक्स परसेंट तक इंक्रीज हो रहा है। पहले कितना था, पहले से ही प्रोविजन क्वेश्चन में गिवन है थाउजेंड, एक हज़ार, और डेटर हमारे कितने, पच्चीस हज़ार। तो पहले हम क्या करेंगे, पच्चीस हज़ार का सिक्स परसेंट निकालेंगे, सिक्स परसेंट। तो अगर हम उसे कैलकुलेट करते हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का सिक्स परसेंट, तो कितना आएगा हमारा, वो आएगा फिफ्टीन हंड्रेड, पंद्रह सौ। मतलब अब प्रोविज़न कितना हो गया, फिफ्टीन हंड्रेड हो गया। मगर हमें पहले से ओल्ड प्रोविज़न कितना है, थाउजेंड, तो कितना बढ़ गया एक्स्ट्रा, वो बढ़ा है पाँच सौ। तो हम यहाँ पे लिखेंगे to provision for bad debt. जो चेंज हो रहा है वो लेंगे हम। पहले से थाउजेंड का प्रोविजन था, अब न्यू प्रोविजन हो गया हमारा फिफ्टीन हंड्रेड, तो इंक्रीज कितना हुआ प्रोविजन फाइव हंड्रेड, उसको शो करेंगे। उसके बाद जो एक पॉइंट और है कि R took the investment at value fifteen thousand eight hundred. देखिए आर जो एक पार्टनर है वो जा रहा है और उसने क्या लिए, एक इन्वेस्टमेंट ले ली पार्टनर ने, वो उसका ट्रीटमेंट हम कैपिटल में देखेंगे, मगर उसने कितने में लिए, पंद्रह आठ सौ में, और इन्वेस्टमेंट यहाँ अंदर दिया हमें चौदह हज़ार के, फोर्टीन थाउजेंड। तो एक तरह से उसने ज़्यादा वैल्यू पे लिए, तो क्या हो रहा है, एप्रिसिएशन हो रहा है। फोर्टीन थाउजेंड की एसेट्स उसने फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड में लिए इन्वेस्टमेंट, तो हम इन्वेस्टमेंट जो हमारा एप्रिसिएशन हो रहा है वन थाउजेंड एट हंड्रेड, वो हमारा क्रेडिट में आ जाएगा, ठीक। उसके बाद जो अगला पॉइंट है, लायबिलिटी जो है प्रोविडेंट फंड की only six thousand six hundred हो गई है। प्रोविडेंट फंड एक लायबिलिटी होती है, आपको पता है, वर्करों के लिए होता है हमारा, वो छः हज़ार छः सौ हो गई है। पहले से ही अंदर हमें प्रोविडेंट फंड दिया हुआ है एट थाउजेंड का, तो इसका मतलब प्रोविजन प्रोविडेंट फंड जो है वो रिड्यूस हो गया। अब कोई भी लायबिलिटी रिड्यूस होती है तो किधर आती है हमारी क्रेडिट में। तो अंदर जो हमें दी हुई है वो है आठ हज़ार, एट थाउजेंड, और बाहर जो हमने अब जो चेंज होकर आई है वो है छः हज़ार छः सौ। तो कितनी कम हो गया प्रोविडेंट फंड, तो प्रोविडेंट फंड जो रिड्यूस हुआ है वो है हमारा फोर्टीन हंड्रेड, ठीक। अब जो है और कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं इसके जो है रिलेटेड, तो अब हम इसका टोटल कर लेंगे। इसका टोटल किया तो वो जो है हमारा eight thousand nine hundred debit और क्रेडिट कितना है हमारा थर्टी टू हंड्रेड, लेस करके जो बैलेंस बचा वो फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड। तो कमी किधर आ रही है क्रेडिट में, तो इसका मतलब वो क्या है हमारा रिवॉल्यूशन लॉस।
five thousand seven hundred, और उसको हम किस रेशो में डिवाइड कर देंगे, टू टू वन में, तीनों पार्टनरों में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो by partners capital account, transfer to capital account में लिखेंगे हम पी, क्यू और आर, तीनों के पार्टनर में हम डिवाइड करेंगे फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड को किस रेशो में, ओल्ड रेशो। तो ओल्ड रेशो क्या है हमारा टू टू वन। कैलकुलेट करने पे जो आ रहा है हमारा तीनों में डिस्ट्रीब्यूट करने पे, एक है हमारा two two eight zero P को मिलेगा, फिर टू टू एट जीरो किसको मिलेगा, क्यू को, और आर का है वन वन फोर जीरो। तो ये हमारा हो गया रिवॉल्यूशन अकाउंट। अब हम क्रिएट करेंगे capital account. Capital account में हम जानते हैं सबसे पहले हम क्या लेते हैं, बैलेंस बीडी, जो ब्रॉड डाउन है हमारा कैपिटल, तीनों पार्टनरों की कैपिटल गिवन होती है। तो तीनों पार्टनरों की जो कैपिटल है हमारे पास वो गिवन है thirty thousand, thirty thousand, twenty thousand. तो हम क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस बीडी तीस हजार, तीस हजार और बीस हजार, तीनों की जो कैपिटल गिवन है। उसके बाद जो है हमें रिवॉल्यूशन जो लॉस हो रहा था इसको हम पहले ही लिख लेते हैं, टू रिवॉल्यूशन लॉस, वो तीनों में डिवाइड हो जाएगा two two eight zero, two two eight zero और वन वन फोर जीरो, तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया। और क्या गिवन है हमें, गिवन हमें गिवन है गुडविल ऑफ फर्म। फर्म की गुडविल है कितनी, वन लाख। तो देखिए गुडविल ऑफ फर्म है हमारे पास वन लाख, उसमें हम किसका शेयर कैलकुलेट करेंगे, जेड का शेयर। जेड का शेयर हमने किया कैलकुलेट वन लाख इंटू में कितना, वन अपॉइंट फाइव, तो कितना निकल के आया ट्वेंटी थाउजेंड। तो जो ट्वेंटी थाउजेंड उसकी जो गुडविल का शेयर आया वो कौन देंगे उसे, एक्स और वाई देंगे, किस रेशो में, गेनिंग रेशो में। तो एक्स और वाई का जो गेनिंग रेशो आया है वो है हमारा एक्स वाई, सॉरी पी और क्यू, बाय पीस कैपिटल और बाय क्यूज कैपिटल, दोनों मिलके देंगे उसे। गेनिंग रेशो वन वन था तो मतलब ट्वेंटी थाउजेंड को दोनों में डिस्ट्रीब्यूट करें तो टेन थाउजेंड और टेन थाउजेंड, ये दोनों ने पे कर दिया उसको। और जो हमें गिवन है रिजर्व फंड दिया हुआ है, रिजर्व फंड है ट्वेल्व थाउजेंड, तो रिजर्व फंड भी हम ओल्ड रेशो में डिवाइड करेंगे बाय रिजर्व फंड, और ओल्ड रेशो हमारा टू टू वन है तो ट्वेल्व थाउजेंड को टू टू करते हैं तो forty eight hundred, forty eight hundred और टू थाउजेंड फोर हंड्रेड।
और कुछ बस और कुछ नहीं है। हमारा रिवॉल्यूशन डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, उसको गुडविल दे दी, मगर उसको जो गुडविल का हिस्सा दिया है तो उनके अकाउंट से भी कम करना है, यही पॉइंट मेन है। तो हम क्या करेंगे, टू आर्स कैपिटल करके पी ने कितना दिया था टेन थाउजेंड और क्यू ने भी कितना दिया था टेन थाउजेंड, ये दोनों उनके अकाउंट से क्या कर देंगे लेस। जेड को इमीडिएटली कुछ भी पे नहीं कर रहे हम आर को, तो इसलिए हम क्या करेंगे, आर का जो बैलेंस आएगा उसको हम क्या लिख देंगे आर्स लोन, और जो पी और क्यू का बैलेंस आएगा उसको हम क्या लिखेंगे to balance C D carried down. तो अब इनका टोटल कर लेते हैं और टोटल करके देखते हैं कि आंसर मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। अभी एक पॉइंट हमारा रह गया था जो क्या था कि आर ने क्या ली थी, इन्वेस्टमेंट ली थी, और कितने की इन्वेस्टमेंट थी वो हमारी वो हमारी इन्वेस्टमेंट थी क्वेश्चन में फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड में ली थी। क्वेश्चन में जो गिवन थी फोर्टीन थाउजेंड, मगर उसने कितने में ली थी पंद्रह आठ सौ में। तो इसका मतलब जितने में वो ले रहा है उसी को हम यहाँ शो करेंगे टू इन्वेस्टमेंट। टू इन्वेस्टमेंट के नाम से किसके अकाउंट में डालेंगे, fifteen thousand eight hundred R के अकाउंट में। अब जो बचेगा वो उसका आर का लोन आएगा। इस पॉइंट का मतलब है कि अगर कोई पार्टनर कोई एसेट ले रहा है तो उसको हम क्या करेंगे, डेबिट में शो करेंगे, और अगर लायबिलिटी ले रहा है तो किधर, क्रेडिट में। ठीक, तो अब प्रॉपर चीज़ें हो गई है। अब हम इनका टोटल करते हैं। तो इसका जो टोटल आ रहा है पी का वो आ रहा है thirty four thousand eight hundred credit, Q का भी कितना आ रहा है thirty four thousand eight hundred और आर का आ रहा है forty two thousand four hundred. अब इसमें से जो लेस करेंगे, लेस करके जो बचेगा वो हमारा क्या आएगा, बैलेंस। तो हम डेबिट का भी टोटल कर लेते हैं। तो हमने इनका टोटल किया तो वो आया हमारा two two five two zero, इससे लेस करने के बाद बैलेंस सी डी, और क्यू का भी सेम आ रहा है two two five two zero, और आर का जो लोन आ रहा है वो आ रहा है हमारा two five four six zero. मतलब इतने रुपए कंपनी ने अभी उसको और पे करने, जबकि वो एक इन्वेस्टमेंट भी ले गया कितने की, पंद्रह हज़ार आठ सौ की। तो हमारा रिवॉल्यूशन अकाउंट हो गया, capital account हो गया। अब हमारा कैश अकाउंट बनता है, बट कैश से रिलेटेड कोई ऐसा ट्रांजैक्शन नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, सीधा balance sheet क्रिएट करेंगे। गुडविल ऑफ फर्म कैसे निकली, जेड की जो गुडविल वो सॉरी are की जो गुडविल है वो कैसे निकली वो हमने चेक कर लिया। अब balance sheet को देखते हैं। balance sheet में मेन हमने ध्यान देना है लायबिलिटी साइड में, कि लायबिलिटी साइड कैसे क्रिएट होगी। Liability amount, assets amount, proper जो balance sheet या capital account का जो फॉर्मेट है वो मैं आपको जब थोड़ा समझ आ जाएगा तब मैं बताऊंगा कि किस तरीके से हम ऊपर शो करते हैं। अभी बस पहले क्वेश्चन पे ध्यान देना। तो balance sheet में लायबिलिटी में हम किसकी कैपिटल लेंगे, पहले पीस कैपिटल, और क्यूज कैपिटल। तो पी और क्यू की कैपिटल है हमारी जो बैलेंस में two two five two zero, एक की है, दूसरे की भी two two five two zero, इन दोनों को ऐड करके हम यहाँ शो करेंगे। उसके बाद लेंगे हम आर्स लोन। Are जो रिटायर हो चुका है तो आर का जो लोन है वो हमारा था two five four six zero, उसको भी हम लाइबिलिटी में शो करेंगे क्योंकि अभी वो पे करना है, एक लाइबिलिटी है हमारे ऊपर। अब लाइबिलिटी में चेक करते हैं और क्या गिवन है। सैंड्री क्रेडिटर है थर्टी थाउजेंड। क्रेडिटर से रिलेटेड हमारे पास कोई भी और इंफॉर्मेशन नहीं थी, तो मतलब क्रेडिटर अनचेंज्ड है, तो उसको हम वैसे ही ले लेंगे। जनरल रिजर्व है वो हमने डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं हम उसको। अब जो बचता है हमारा प्रोविडेंट फंड एट थाउजेंड है अंदर, मगर बाहर जो बोला था उसने कि अब प्रोविडेंट फंड कितना हो गया है सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो हम प्रोविडेंट फंड कितना शो करेंगे सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक। उसके बाद और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है लाइबिलिटी की, तो आप एसेट्स में चेक करते हैं। एसेट्स में हमारे पास कैश एट बैंक है, कैश एट बैंक हमारे पास पड़ा है थ्री थाउजेंड, तो उसको हम यहाँ शो करेंगे। डेटर जो है, डेटर वाला पॉइंट समझना है। डेटर हमारे पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड था ओरिजिनल, जिसमें से थाउजेंड प्रोविज़न लेस हो रखा था पहले से, बट अब उसने बोला कि प्रोविज़न जो है सिक्स परसेंट कर दो, तो हमने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का सिक्स परसेंट चेक किया तो वो हमारा कितना आया था फिफ्टीन हंड्रेड। फिफ्टीन हंड्रेड हमारा न्यू प्रोविज़न था, पहले से हमारा प्रोविज़न कितना था थाउजेंड, तो इसलिए वो इंक्रीज कितना होता फाइव हंड्रेड जो हमने रिवॉल्यूशन में लिया था। मगर यहाँ हम पूरा लेस करेंगे न्यू प्रोविज़न कितना था वो हमारा फिफ्टीन हंड्रेड, पूरा लेस करके जो बच गया हमारा कितना आ गया तेईस हज़ार पाँच सौ, twenty three thousand five hundred. Next point है हमारा स्टॉक। स्टॉक में कुछ चेंज हुआ था वो देख लेते हैं। स्टॉक से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम उसको वैसे शो करेंगे। स्टॉक मतलब इन्वेंट्री। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट कौन ले गया था, आर ले गया, तो अगर कोई पार्टनर कोई एसेट ले गया तो हम उसको शो ही नहीं करेंगे, तो इन्वेस्टमेंट आएगी नहीं। नेक्स्ट बच गया हमारा पेटेंट। पेटेंट गिवन है क्वेश्चन में सेवन थाउजेंड, उसमें से उस पर डेप्रीशिएशन लग गया था, रिड्यूस हो गया था ट्वेंटी परसेंट, तो सेवन थाउजेंड का जो ट्वेंटी परसेंट था फोर्टीन हंड्रेड, लेस करके हमारे पास बच गया फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। और नेक्स्ट जो एसेट्स है हमारी प्लांट एंड मशीनरी, तो जो प्लांट एंड मशीनरी है हमारी वो क्वेश्चन में गिवन है सेवेंटी थाउजेंड, उसमें से लेस करेंगे हम कितना डेप्रिसिएशन जो उस पर लग रहा था टेन परसेंट सेवन थाउजेंड जो हमने रिवॉल्यूशन में दिखाया था, तो ये बच गया सिक्सटी थ्री थाउजेंड। और कोई भी इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है, तो अब हम दोनों साइड को टोटल करेंगे तो दोनों साइड क्या होनी चाहिए, हमारी टैली होनी चाहिए। तो हमने लायबिलिटी साइड और एसेट साइड दोनों का टोटल चेक किया तो वो आया हमारा one lakh seven thousand one hundred. इसका मतलब हमारी एसेट्स और लायबिलिटी टैली हो रही है, तो हमारी balance sheet क्या है, करेक्ट है। तो मेन चीज़ हमने ध्यान देनी है किस पे, capital account. और दूसरा जो नया क्या है इसमें, लायबिलिटी में जो आर का लोन है उसको अलग से शो करना है, जो रिमेनिंग अमाउंट उसकी बच रही है जो पे करनी है, और जो पी और क्यू की कैपिटल है उसको ऐड करके फिर अंदर क्या करना है, इकट्ठा शो कर देना है। ठीक, तो यहाँ जाके हमारी balance sheet कंप्लीट हो चुकी है। I hope आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। आप पहले इस क्वेश्चन को एक बार जो अटैच करके मैं साथ में क्वेश्चन दे रहा हूँ उसको आप एक बार समझिए, उसके बाद जो है एक बार इस क्वेश्चन का video प्रॉपर एक दो बार रिपीट करके देखिए, जब प्रॉपर समझ आ जाए तो इसी क्वेश्चन को बिना देखे ट्राई करिए। अगर वो हो जाता है तो उसके बाद आप कोई भी बुक को आपको क्वेश्चन करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे एडजस्टमेंट, या आपके कोई डाउट होते हैं तो वो डाउट्स देखेंगे। बट अगर आपको कुछ भी इस video में या किसी भी video में अगर कुछ प्रॉब्लम हो रही है या आपका कोई सजेशन है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कमेंट जरूर करिए ताकि पता लगते रहे कि क्या हो रहा है या क्या समझ आ रहा है आपको। ठीक, बाकी जो है हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और न्यू यूज़र से रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कीजिए।